जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Him Rakshak के यूट्यूब चैनल पर। आज हम डिस्कस करेंगे क्लास नंबर सिक्स के बारे में। देखिए, आज हम पढ़ेंगे मगध साम्राज्य के बारे में। मगध साम्राज्य के बारे में, साम्राज्य के बारे में, ठीक है। ये Video आपकी इंपॉर्टेंट है, HP police चाहे हो कांस्टेबल चाहे हो SI, HPPSC, forest guard, पटवारी, जिस एग्जाम में आपका जीके आता है उन सभी एग्जामों के लिए Video काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Video को एंड तक जरूर देखेगा। सबसे पहले आपको ये तो पता हो कि मगध साम्राज्य कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था। ये था आपका मगध साम्राज्य, कहाँ था? ये था आपका मगध साम्राज्य, ठीक है, ये था मगध साम्राज्य। अब बात आती है कौन कौन से किस प्रकार से क्वेश्चन आते थे। मैंने लास्ट क्लास में आपको बताया था मगध के सबसे प्राचीन वंश का संस्थापक बृहद्रथ। सबसे प्राचीन वंश का संस्थापक कौन था? बृहद्रथ, ठीक है। इसकी राजधानी राजगृह। फिर सबसे पहला वंश हर्यंक वंश, पहला वंश हर्यंक वंश। अब स्टार्ट होते हैं वंश, ठीक है। पहले आएगा हर्यंक वंश, हर्यंक वंश, फिर दूसरे नंबर पर आएगा शिशुनाग वंश, फिर नंद वंश, फिर मौर्य वंश, ठीक है। शिशुनाग वंश, शिशुनाग वंश, फिर आएगा तीसरे नंबर पर नंद वंश, फिर आएगा चौथे नंबर पर मौर्य साम्राज्य। समझ गए आप? अब हर्यंक वंश का संस्थापक बिंबिसार, हर्यंक वंश का संस्थापक बिंबिसार। इससे आपको एक शब्द है आपका बिंबी, बिंबी, बिंबिसार। एक वंश, एक बंदे का नाम है बिंदुसार। आपने दोनों में कंफ्यूज नहीं होना कभी भी पेपर में, ठीक है। पेपर में कभी भी कंफ्यूज नहीं होना कि बिंदुसार है या बिंबिसार है, ठीक है। दोनों में सार सार लगा है, बट एक में है बिंबी, एक में है बिंदु, ठीक है। बिंदुसार जो था वो चंद्रगुप्त का पुत्र था और बिंबिसार जो था वो हर्यंक वंश का संस्थापक था। इसके आगे आपने याद रखना है हर्यंक वंश का संस्थापक कहाँ से स्टार्ट होता है? बिंबिसार से। फिर आगे आता है अजातशत्रु। क्या? अजातशत्रु, ठीक है। अजातशत्रु क्यों इसका नाम बार बार आता है? क्योंकि इसने अपने पिता बिंबिसार को मारकर ही गद्दी पर बैठता है ये, ठीक है। इसने अपने पिता को मारा था फिर ही ये गद्दी पर बैठा था। जो भी हमारे हिसाब किताब होते हैं, जैसे इसने अपने पिता को मारकर गद्दी पर बैठा, आगे इसके साथ भी वही होगा, इसको मारकर इसका पुत्र गद्दी पर बैठेगा।
समझ रहे हो आप क्या बोल रहा हूं मैं? बिंबिसार को इसने अपने पुता, पिता को मारकर गद्दी पर बैठा अजातशत्रु। और नेक्स्ट अब क्या होगा, अजातशत्रु को मारकर इसका पुत्र गद्दी पर बैठा, बैठेगा उदयन। ठीक है, समझ गए आप? उपनाम क्या है? कुणिक। उपना, उपनाम क्या है अजातशत्रु का? कुणिक। किसका अनुयायी था? जैन धर्म का। किसका? जैन धर्म का। ठीक है, आया समझ? अब मैंने क्या बोला था, दूसरा राजा ये है, दूसरा राजा अजातशत्रु, पहला बिंबिसार, बिंबिसार को मारकर अजातशत्रु बैठा, अजातशत्रु को मारकर तीसरा राजा बैठेगा, राजे का नाम है उदयन। क्या? उदयन। ठीक है, ये है उदयन। एक दूसरे को मारकर, पिता ने दादा को मारा, फिर ये अपने पिता को मारेगा। ये जैन धर्म का न्याय था। ठीक है, हर्यंक वंश का अंतिम राजा उदयन का पुत्र था नागदशक। ये आपको याद रखना है। पहला बिंबिसार, लास्ट नागदशक, लास्ट नागदशक। ठीक है, इसी को नागदशक जो था वो ऐसे ही था, निठल्ला था। नागदशक को मारकर शिशुनाग गद्दी पर बैठेगा। शिशुनाग वंश के संस्थापक जो शिशुनाग था, इसने फिर करनी है शिशुनाग वंश की स्थापना। ठीक है, अब दूसरे वंश की स्थापना हो चुकी है। क्या मैंने बोला था? शिशुनाग, शिशुनाग, इसका पहला बंदा कौन था? शिशुनाग ही था। इसने अपने नाम पर ही वंश का नाम रखा था। ठीक है, इसका उत्तराधिकारी सेकंड राजा, सेकंड राजा था काला अशोक। ठीक है, काला अशोक, अशोक से कंफ्यूज नहीं होना कभी भी। ठीक है, शिशुनाग का पहला राजा शिशुनाग ही था, दूसरा काला अशोक, तीसरा अंतिम नंदीवर्धन, नंदीवर्धन। अब नंदीवर्धन को कोई ना कोई इसे मार देता है, फिर स्थापना, स्थापना होती है नंद वंश की। कौन मारता है? महापद्मानंद मारता है। कौन मारता है? महापद्मानंद इसकी हत्या कर देता है। फिर ये बैठ जाता है महापद्मानंद गद्दी पर। इसका अंतिम राजा धनानंद। धनानंद के बारे में एक स्टोरी सुनाता हूं आप सभी को। घनानंद या फिर पेपर में आता है धनानंद, घनानंद या फिर धनानंद। ये ना बड़ा प्यक्कड़ सा राजा होता है। ठीक है, इसने सुबह ही शराब पी लेनी और यहां वहां यहां वहां यहां वहां घूमते रहना। ठीक है, एक बार क्या होता है कि यहां से फॉर एग्जांपल ये है पूरा मगध, ठीक है, विशाल राज्य था मगध, ठीक है, और यहां पर, यहां पर उस टाइम सिकंदर आ रहा था आक्रमण करने के लिए। ठीक है, सिकंदर आ रहा था, ये था आपका मगध। और सिकंदर को आते देखकर जो इसके राज्य में चाणक्य थे, चाणक्य इसके राज्य में काम करते थे, मंत्री के पद पर थे, ठीक है। चाणक्य ने, चाणक्य को खबर हुई कि आपका सिकंदर ना बड़ा तेजी से भारत पर आक्रमण करने वाला है। इसने जाकर धनानंद को बता दिया कि राजा जी ऐसी ऐसी बात है कि आपका राज्य संकट में है और सिकंदर बड़ा तेजी से भारत की ओर दौड़ रहा है, आप बचा लीजिए अपने अपने राज्य को। यदि ऐसा नहीं हुआ तो सिकंदर इस राज्य को आपसे छीन लेगा। तो इसी बात इसने पी रखी थी, और पी पी रखी है तो आपको पता है बंदे का व्यवहार कैसा होता है। इसने चाणक्य की चोटी पकड़ी, ठीक है, चोटी पकड़ी और बोलता तेरे को ज्यादा पता है, तेरे को ज्यादा पता है, तू ही संभाल ले राज्य। फिर इसने चोटी पकड़ी और बाहर, सीधा राज्य के बाहर। फिर चाणक्य को चढ़ जाता है गुस्सा। इसने अपनी जो चोटी थी वो इसने बाल खोल लिए और बाल खोलते ही बोला कि जब तक तू मर नहीं जाता या तेरा राज्य पूरी तरह मैं अपने हाथों में नहीं कर लेता तब तक ये चोटी मैं बांधूंगा नहीं। तो इस प्रकार से अपना बदला लेने के लिए इसने तैयार करा था फिर चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य को तैयार करा। फिर चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य मिलकर धनानंद पर आक्रमण करते हैं। धनानंद पर आक्रमण करके नंद वंश को समाप्त करते हैं। फिर आता है चंद्रगुप्त मौर्य का वंश, मौर्य वंश। समझ गए, ये थी कहानी। फिर जो सिकंदर आ रहा था आक्रमण करने के लिए, ये वाला सिकंदर आ रहा था पूरी स्पीड से, इसके बारे में कई बार प्रश्न पूछ लेते हैं, तो आपको याद रखना है इसका जन्म है 356 ईसा पूर्व में और इसके पिता का नाम फिलिप, इसके पिता का नाम फिलिप। चंद्र जो सिकंदर था, सिकंदर था ये पूरी दुनिया पर राज करना चाहता था कि जो मर्जी हो जाए मेरे को जो है वो पूरी दुनिया पर राज करना है और पूरी दुनिया का इकलौता मैं होना चाहिए राजा। इसका सेनापति था सेलुकस निकेटर, और सेनापति बाद में मौर्य वंश के राज्य में रहा करता था बाद में, ठीक है। और सेलुकस निकेटर जो है वो अपनी पुत्री चंद्रगुप्त मौर्य से बाद में शादी करवा देता है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। अब इन दोनों के बीच में, राजाओं के बीच में हड़पियस का युद्ध हुआ था, झेलम का युद्ध हुआ था। कौन था राजा विपक्ष में? पोरस। कौन था? पोरस। समझ गए, पोरस राजा था। और किस नदी के किनारे हुआ था ये याद रखना है आपको, ठीक है। नदी का नाम ब्यास नदी के किनारे हुआ था। ये था आपका पूरा का पूरा।
चैप्टर सिकंदर के ऊपर। यदि आपको समझ में आया, कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला, उम्मीद करता हूं आपको आज की वीडियो में कुछ ना कुछ नया फैक्ट जरूर मिलेगा सुनने के लिए। तो यदि आपको मिला है तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, बिकॉज लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, आपको इसमें कोई भी पैसा नहीं लगता है। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ जल्द ही। जय हिंद, जय हिमाचल।